सांसद आजम खान के मीडिया प्रभारी फसाहत शानू को पुलिस ने किया गिरफतार दो दर्जन के करीब दर्ज है मुकदमे सांसद आजम खान के मीडिया प्रभारी फसाहत अली खान उफ शानू पुत्र फिरासत अली खान निवासी मुहला इमली अस्मक खान थाना गंज को पुलिस ने गिरफतार किया है दो दर्जन से ज़्यादा दर्ज है मुकदमे ज्यादा मुकदमों के चलते जिला प्रशासन छे महिने के लिए जिला बदर भी कर चुका था फसाहत शानू यतीम खाना प्रकरंच सहित शानू के उपर विभिन ठानों में लूट पाट के कई मुकदमे दर्ज थे पुलिस के अनुसार फसाहत शानू की निशान देही पर लूट का सामान और दो भैंस भी वरामद हुई है सपा सरकार में यतीम खाना बस्ती में पीडितों के मकान तोड़े जाने और भैंस वक्री चोरी और लूट पाट के आरोप लगाये गये थे सत्ता बदलने के बाद पीडितों ने आजम खान सहित कई लोगों पर मुकदमे दर्ज कराये थे उनमें आजम खान के मीडिया प्रभारी फसाहत अली शानू भी नामजद थे जिनको कोतवाली पुलिस ने रात में तोप खाना गेट के पास से गिरफतार किया और निशान देही पर थाना कोतवाली वा गंज में दर्ज मुकदमों से संबंदित लूट वा चोरी के रुपए माल भी बरामत पिखाया गया दो दर्जन मुकदमे दर्ज होने पर गिरफतारी के बाद शानू को कोर्ट में पेश कर जेल भेज दिया गया जन्दपत रांपर पुलिस ने चार लोग को औरेस्क किया है जिसमें नमबर एक पसाथ अली खांव शानूर पुत्र फिरासत अली हैं यह हमारे सोडा केसिस में वंटिट थे इनका यतीम खना प्रकरण में इनके किलाफ मारपीट लूट डगेती और तोड़ पोड में मुक बाकी स्टीन की निकाली जा रही है विमिन खानों से दूसरा केस है उसमें पीएस गंज में हमारे एक वंटिट था सज्जात खां उसको अरेस्ट किया गया है इसके किलाब दो मुकद में दर्श थे दोनों में इसकी रिकवरी हुई है कैश की साथ में इसका अपरादी के त बानों में गंज पर वसे विलांच में